हमें इस समीकरण यानी कि इक्वेशन को हल करना है। तीन बटा चार एक्स जमा दो बराबर तीन बटा आठ एक्स घटा चार। इसे हल करने के लिए हम x चरों यानी कि x टर्म्स को समीकरण के बाएँ पक्ष यानी कि LHS में ले जाते हैं और स्थिरांकों यानी कि कॉन्स्टेंट्स को समीकरण के दाएँ पक्ष यानी कि RHS में ले जाते हैं। लेकिन भिन्नों यानी कि फ्रैक्शंस को जोड़ना और घटाना थोड़ा मुश्किल है, इसलिए इन भिन्नों को पूर्ण संख्या यानी कि होल नंबर में बदलने के लिए हम समीकरण के दोनों पक्षों को कुछ संख्याओं से गुणा करेंगे। तो वो सबसे छोटी संख्या कौन सी है जिसे इन दोनों भिन्नों से गुणा करने पर वे भिन्न की बजाय पूर्ण संख्या यानी कि होल नंबर्स में बदल जाएँगे? वो सबसे छोटी संख्या आठ है। अब हम समीकरण के दोनों पक्षों को आठ से गुणा कर लेते हैं। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि ये आठ कहाँ से आया। इसके लिए हमने चार और आठ का लघुत्तम समापवर्तक यानी कि लीस्ट कॉमन मल्टीपल पता किया है। और वो सबसे छोटी संख्या जो चार और आठ से विभाज्य यानी कि डिविजिबल है, आठ है। तो आठ से गुणा करने पर आप इन भिन्नों को पूर्ण संख्या में बदल सकते हैं। तो आइए समीकरण को आठ से गुणा करें। आठ गुणा तीन बटा चार को यहाँ पर हल कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा आठ गुणा तीन बटा चार। आठ को चार से विभाजित यानी कि डिवाइड करने पर दो आता है और दो गुणा तीन हुए छह। तो बाएँ पक्ष यानी कि LHS में आठ गुणा तीन बटा चार एक्स छह एक्स हो जाएगा और आठ गुणा दो हुए सोलह। आपको ध्यान रखना है कि जब आप समीकरण के दोनों पक्षों या किसी एक पक्ष को किसी एक संख्या से गुणा करते हैं तो आपको प्रत्येक चर को उस संख्या से गुणा करना होता है। यहाँ पर हमने आठ का बंटन किया है, यानी कि आठ को डिस्ट्रीब्यूट किया है। तो बायां पक्ष है छह एक्स जमा सोलह और दाएँ पक्ष यानी कि आर एच एस में यह हो जाएगा आठ गुणा तीन बटा आठ। यह काफ़ी आसान है। ये दोनों आठ कैंसिल हो जाएँगे और यहाँ केवल तीन एक्स रह जाएगा और इसके बाद आठ गुणा ऋणात्मक चार हुए ऋणात्मक बत्तीस। और अब हमने समीकरण को काफ़ी हद तक सरल कर लिया है और अब हम समीकरण के सभी x चरों को बाएँ पक्ष में और स्थिरांकों को दाएँ पक्ष में ले जाते हैं। दाएँ पक्ष से तीन एक्स को हटाने के लिए हम समीकरण के दोनों पक्षों में से तीन एक्स घटा लेते हैं। ये दाएँ पक्ष में से तीन एक्स को घटाने का सबसे सही तरीका है।
तो बाएँ पक्ष में 6x घटा 3x हुए 3x, 6 में से 3 घटाने पर 3 आता है तो ये हो जाएगा 3x जमा सोलह बराबर 3x घटा 3x। हमने इसलिए दोनों पक्षों से 3x घटाया था ताकि ये दोनों 3x आपस में कैंसिल हो जाएँ और यहाँ पर केवल ऋणात्मक 32 बचता है। अब हमें बाएँ पक्ष से 16 को हटाना है, तो ऐसा करने के लिए हम समीकरण के दोनों पक्षों में से 16 घटा लेते हैं। ऐसा करने पर बाएँ पक्ष में 3x रह जाएगा। ये दोनों 16 आपस में कैंसिल हो जाएँगे और दाएँ पक्ष में ऋणात्मक 32 घटा 16 हुए ऋणात्मक 48, तो ये हो जाएगा 3x बराबर ऋणात्मक 48। और अब x का मान पता करने के लिए हम समीकरण के दोनों पक्षों को 3 से विभाजित यानी कि डिवाइड कर लेते हैं। बाएँ पक्ष में 3x बटा तीन हुए x। हमने यहाँ केवल x प्राप्त करने के लिए दोनों पक्षों को 3 से विभाजित यानी कि डिवाइड किया था और दाएँ पक्ष में ऋणात्मक 48 भाग तीन हुए ऋणात्मक 16। तो इस समीकरण को हल करने पर उत्तर है x बराबर ऋणात्मक 16। और अब हम x का मान मूल समीकरण में रखकर उत्तर की जाँच कर लेते हैं। और मूल समीकरण में यहाँ पर 8 नहीं लिखे हुए थे, तो मूल समीकरण में x का मान रखने पर यह हो जाएगा तीन बटा चार गुणा ऋणात्मक सोलह जमा दो बराबर तीन बटा आठ गुणा ऋणात्मक सोलह घटा चार। और आप इसके बारे में ऐसे भी सोच सकते हैं, तीन बटा चार गुणा सोलह हुए बारह, सोलह भाग चार कितने हुए? इसका उत्तर चार आता है और चार को तीन से गुणा करने पर बारह आता है। हमने केवल भिन्नों को गुणा किया है, इसलिए इसे हल करने पर ऋणात्मक बारह आता है। तो बाएँ पक्ष में यह हो जाएगा ऋणात्मक बारह जमा दो और ऋणात्मक बारह में से दो जमा करने पर उत्तर ऋणात्मक दस आता है। तो बाएँ पक्ष को हल करने पर ऋणात्मक दस आता है और अब हम दाएँ पक्ष को हल कर लेते हैं। यहाँ पर तीन बटा आठ गुणा ऋणात्मक सोलह है। ऋणात्मक सोलह को आठ से विभाजित करने पर ऋणात्मक दो आता है और ऋणात्मक दो को तीन से गुणा करने पर ऋणात्मक छह आता है। तो ये हो जाएगा ऋणात्मक छह घटा चार। ऋणात्मक छह घटा चार हुए ऋणात्मक दस। तो x का मान ऋणात्मक सोलह होने पर यह मूल समीकरण को संतुष्ट करता है। समीकरण यानी कि इक्वेशन के दोनों पक्षों को हल करने पर ऋणात्मक दस आता है और इससे सिद्ध होता है कि समीकरण के दोनों पक्ष बराबर हैं।